हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMICWORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं rajcomics में डोगा का कॉमिक विशेषांक कालू 420 डोगा 440 का दूसरा और अंतिम भाग। अब वही हरकत वो मेरे दूसरे पाँव के साथ कर रहा है। अगर मैंने इस केबल को छोड़ा तो तेज़ बहाव मुझे यहाँ रुकने नहीं देगा। क्लिप। मेरी टांगें किसी वजन से नीचे को झुक रही हैं। मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मेरी टांगों पर कोई वजन बाँध दिया गया हो। और काल पहेलिया कहाँ गया? केबल पर हाथों की पकड़ डोगा ज़्यादा देर तक कायम न रख सका था। सीवर के इस तंग स्थान में पानी बढ़ता जा रहा है। उफ, मैं आगे नहीं जा पा रहा हूँ। वजन का कारण जानने के लिए डोगा ने पानी में डुबकी लगाई। ओह, मेरी टांगों से लोहे के भारी गोले बांधे जा चुके हैं ताकि मैं तैर ना पाऊँ। और पानी जिस रफ्तार से बढ़ रहा है उस हिसाब से जल्दी ये मेरे लिए मेरे सिर के ऊपर से निकल जाएगा। अपनी स्थिति को देखकर डोगा का दिमाग सनसना गया। डोगा को बुरा फांस गया था काल पहेलिया। मुझे पानी की हुकूमत को तोड़ना होगा ताकि मैं यहाँ से निकल पाऊँ। चिंग प्लांग। पानी के हुकूमत को तोड़ना डोगा की गोलियों के वश का रोग नहीं लग रहा था। कालू ने ऐसी जंजीर बांधी है जिसे गोली भी ना तोड़ पाए। एक काम हो सकता है, मुझे इन गोलों को उठा लेना चाहिए और खुद को तेज़ बहाव के हवाले कर देना चाहिए, क्योंकि निश्चित रूप से आगे जाकर बहाव की गति कम होगी। लोहे के गोले उठाकर डोगा ने खुद को तेज बहाव के थपेड़ों के सुपुर्द कर दिया। विशाल गोड़ा, विशाल गोलों को थामे, विशाल गोलों को डोगा थामे न रख सका। तेज बहाव में इन गोलों को उठाए रख पाना संभव नहीं, क्योंकि ये गोले साइज के हिसाब से मेरे हाथों की पकड़ से बाहर जा रहे हैं। उफ, गोले मेरे हाथों से छूट गए। सांस लेने के लिए पानी से बाहर आना ज़रूरी था। पानी हद से हद एक या दो मिनट में मेरे सिर के ऊपर से बहने लगेगा। इसी बीच अगर मैंने इस मुसीबत से पीछा ना छुड़ाया तो मेरी जल समाधि बनाने में कालू कामयाब हो जाएगा। और ये तेज गंध किसकी है? पेट्रोल की? अपनी इंफ्रारेड आँखों से डोगा देख रहा था कि पेट्रोल पानी के साथ ही बह कर आ रहा है। इस गंध का एक ही मतलब हो सकता है कि मुसीबत मेरे लिए बढ़ गई। कालू ने पेट्रोल डालकर पानी में आग लगा दी है, यानी अब मैं पानी के बाहर अपना सिर निकाले नहीं रह सकता। अब मुझे जो भी कोशिश करनी है वो इन जंजीरों से खुद को छुड़ाने की ही करनी है, और इसके लिए एक तरकीब मेरी समझ में आ रही है। इस हैंड ग्रेनेड को मुझे अपनी जंजीरों से लपेट देना होगा। दूसरा कोई रास्ता नहीं था। क्लिक। हैंड ग्रेनेड का सेफ्टी हुक खींचने के बाद डोगा तेजी के साथ गटर के मोड़ की तरफ सरक गया। गनीमत यह है कि इस वक्त मैं गटर के एक मोड़ के पास हूँ और यह जंजीर भी दो फुट लंबी है, जिससे कि मैं मोड़ के दूसरी ओर जा सकता हूँ। इसमें खतरा तो है, मगर अब मेरे पास दूसरा कोई रास्ता भी तो नहीं है। ज़बरदस्त विस्फोट होता, मगर पानी के दबाव ने विस्फोट के असर को कम कर दिया था। काम उतना ही हुआ जितना डोगा चाहता था। जंजीरें टूट गईं।
जिस तेज़ी से यहाँ पानी भर रहा है उससे मुझे पूरी उम्मीद है कि कालू ने गटर के मुंह को आगे कहीं से बंद किया हुआ है। ऊपर आग की लपटें होने के कारण मुझे मेन होल भी दिखाई नहीं दे रहा, लेकिन मेरे बाहर जाने का रास्ता यही लोहे का गोला प्रशस्त करेगा। गटर की छत और सड़क का सीना भेदता हुआ पहले लोहे का गोला बाहर आया, कड़ाक, फिर लावे का। मौत के लाख चक्रव्यूह बना तू काल कालू, मगर डोगा हर चक्रव्यूह को भेद कर आखिर तुझ तक पहुंच जाएगा। बड़ी तेजी से निकली वो कार। हरे रंग की कार जिसकी डिग्गी पर प्रश्न चिन्ह भी बना हो, ऐसी कार सिवाय कालू के दूसरे किसी की नहीं हो सकती। भागता कहाँ है कालू? साय खनाक। नहीं रुका कालू, नहीं रुका। अलबत्ता कार से छूटी वो आतिशबाजी, पैराशूट आतिशबाजी के सहारे उतरती पहेली को पढ़कर डोगा के जबड़े कस गए। गोली खाने के बाद आदमी नहीं मरना चाहिए, मुसीबत पड़े तो नहीं डरना चाहिए, कदम फूक फूक कर धरना चाहिए, तमाशा कैसा भी हो हर हाल में बचना चाहिए। पहेलियाँ ही इस पहेली का क्या मतलब है? लेकिन सारी पहेलियों का इस्तेमाल करके भी वो मेरे हाथों से मरने से नहीं बच पाएगा। पर इस वक्त मुझे सबसे ज़्यादा ज़रूरत हथियारों और गोला बारूद की है। मेरी अल्ट्रासोनिक विसल सुनकर मेरी कुत्ता फौज के सिपाही असला बारूद लेकर आ गए। डोगा ने अपने पाँव से बेड़ियों के कुंडों को काटकर अलग किया, फिर कुत्ते गए। कार आई। कार का दरवाज़ा खुला। इसी के साथ डोगा की भुकटियों में तनाव उत्पन्न होता चला गया। तू कालू 420? हाँ मैं डोगे, कालू 420। तूने मेरे सामने आकर भूल कर दी कालू 420। मुझे तेरे सामने तो आना ही था डोगे, क्योंकि तेरे सामने आए बिना मैं तुझे यह कैसे बताता कि मैंने तुझे एक रात में ख़त्म करने की कसम खाई है। इस बार मुझे अपराधी बनाने वाला तू है डोगे। माया के प्यार ने मेरे सभी गुनाह ढक लिए थे, लेकिन उसकी हत्या करके तूने इन गुनाहों को फिर से नंगा कर दिया। हाँ, यह सच है कि माया मेरे हाथों मारी गई, लेकिन किन हालात में ये तू अच्छी तरह से जानता है। उसकी मौत ने तुझे पागल कर दिया है। खुद को गुनाह की दलदल में झोंकने काला तू खुद है काल पहेलिया, तू खुद। चलो मैं खुद ही सही, लेकिन सच्चाई यह है कि मैं सुधरा था सिर्फ माया के प्यार के लिए। जिंदगी माया को समर्पित करना चाहता था। माया गई, मेरी शराफत गई और गुनाह फिर से मेरे अपने हुए। डोगे, आखिर किसी को तो अपना बनाकर रखना ही पड़ता है। तू भी तो डोगा नहीं कोई और है। तूने भी तो डोगा को अपना बनाकर रख रखा है। वैसे ही अब मैंने गुनाहों को अपना बना लिया है। था जाना तो तुझे ही है, पर अब तू कार में नहीं अपने हिमायतियों के कंधों पर जाएगा। काफ़ी देर से तू चूहे बिल्ली का खेल मेरे साथ खेल रहा है। अब मेरे सीने में बारूद भरकर, अब तेरे सीने में बारूद भरकर मैं इस खेल का अंत कर दूंगा। चिम चिम चिम। काल पहले प्रत्येक गोली की आवाज़ पर पहले तो चीखा, फिर हंसा।
तेरा गोला बारूद चूक गया डोगे, उसमें कालू का सीना तोड़ने की ताकत नहीं रही। फाड़! गोलियों का काल पहेलिया पर असर क्यों नहीं हुआ? गला फाड़ फाड़ कर चीखा काल पहेलिया, बचाओ बचाओ बचाओ, कोई है मुझे इस नकली डोगा से बचाओ, ये मुझे लूटना चाहता है। ओ की गल है ओए, की खप पा रखी है? ओ सरदार जी एनू वेखो, नकली डोगा बन के लोगां नूं लुट्टा पाया है। भैया पंजाबी मेरी इतनी अच्छी नहीं है। ओए तेरे कॉल की सबूत है कि यह नकली डोगा है? और जी ऐ सिर तो लेके पैरा तक नकली है, अगर है असली है तो फिर एदे असली हथियार कित्थे ने? इसकी बातों में ना हो, ये कालू 420 है यानी काल पहेलिया। तुम सब लोग अंदर जाओ, आज ये मेरे हाथों मरने वाला है, इसलिए डर से पागल होकर शोर मचा रहा है। जाओ तुम सब लोग अपने अपने घरों में। ओए ओए नकली डोगे, ऐसे कैसे जाओ अपने अपने घर घर विच? मेरे कॉल भी दुनाली बंदूक है और मैं भी अखबार पढ़ता हूँ। ओए मुझे पता है कि काल पहेलिया सुधर गया है, तो डोगा ने उन्हें माफ़ कर दिता है। अगर तू इसको मारना ही चाहता है तो फिर हमारी अखां अखों के सामने मार, तब तेरे हथियारों की और इस काल पहेलिया की बातों की सच्चाई सबके सामने आ जाएगी। बादशाह। सरदार जी तुसी ठीक कहंदे हो। चला डोगे चला गोली। ओए चला, मैं तुम्हारे सामने इस हथियार का खून नहीं करना चाहता था, हत्यारे का खून नहीं करना चाहता था, पर तुम सब मजबूर कर रहे हो तो ये लो मैं गोली चलाता हूँ। ठा पटाक। देखा देखा, अगर ये असली डोगा होता तो मैं इसकी चलाई गोली से मर जाता। आहो जी, इसकी गोली भी नकली, यह भी नकली। हथियारों में नकली गोलियां कैसे भर गई? काल पहेलिया ने ये चाल कैसे चली? पर मेरी गोली भी असली है और मैं सरदार लुधियाना वाला भी असली हूँ। नकली डोगा मरेगा मेरे हत्थों। मेरी बंदूक विच इक्को ही गोली सी। ये लोग काल पहेली की चाल में फंस गए। ओए साडे डोगा के वेश में लोगों को धोखा देता है, मारो इसे, हड्डी हड्डियां पसलियां पंदो दियां। ये लोग उत्तेजित हो रहे हैं और मैं इन्हें नहीं समझा पाऊंगा कि मैं डोगा हूँ या नहीं। काल पहेलिया बम तेरे परखच्चे ज़रूर उड़ा देगा। <laughs> नकली डोगे नकली बम फटा नहीं करते, ये देख। ओए देखते क्या हो, मारो इसे, टाक टाक, मारो मारो। ठहरो मैं डोगा ही हूँ। ओए चुप कर नहीं ते मैं तेरे पास से पन देंगा। फट लो एन हराम खोरों नू। इन लोगों की बेवकूफ़ी के कारण काल पहेलिया फरार हो रहा है। गोली खाने के बाद आदमी नहीं मरना चाहिए, यही पहेली थी कालू 420 की। तमाशा खड़ा कर ही दिया उसने, पर अब मुझे कुछ करना होगा। मुसीबत पड़े तो नहीं डरना चाहिए, तमाशा कैसा भी हो हर हाल में बचना चाहिए। मुझे भी इस तमाशे से बचना होगा। मेरी ये पिस्तौल नकली है या असली, इसका परीक्षण मैं तुमसे ही, तुम में से ही किसी पर करूँगा। देखता हूँ कौन इसके निशाने पर आता है। कहाँ भाग रहे हो? अगर ये नकली है तो डर क्यों रहे हो? तेरी पिस्तौल असली है या नकली है तो हमें नहीं पता, पर अपनी जान तो असली है। तमाशे से तो बच गया मैं, पर इस स्थिति का लाभ उठाकर कालू भाग गया।
लेकिन सवाल ये उठता है कि हथियार व गोला बारूद नकली कैसे हो गया? दरअसल जो कुत्ते हथियार लेकर आए थे, वो मेरे कुत्ते थे, जिन्हें मैंने तेरी ओर से संकेत मिलने की स्थिति में नकली हथियार लेकर जाने के लिए तैयार रखा हुआ था, क्योंकि मुझे इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि कुत्तों को कोई संकेत करके बुलाता है। अब तुझे कुत्ते ही कुत्ते की मौत मारेंगे। हुश! डोगा, इनसे बचना क्योंकि ये पागल कुत्ते हैं जिनकी लार में भयंकर रेबीज के विषाणु भरे हैं। अगर इनके दांत तेरे शरीर से छू गए तो फिर तुझे लाइलाज रेबीज से कुछ ही घंटों में मरने से कोई नहीं बचा सकेगा। फुफ फुफ कर, फुफ फुफ, ठहरो, ये क्या कर रहे हो? वापस जाओ। तू लाख कुत्तों की तरह भौंक, लेकिन ये तेरी कोई भी बात नहीं सुनेंगे, क्योंकि ये चारों बहरे भी हैं। बाय बाय डोगा। फुफ, इनकी लारों में वाकई खतरनाक जानलेवा विषाणु है, लेकिन उफ, दूर हटो शैतानों। इनके हड्डियों को भी तोड़ डालने वाले तीक्ष्ण दांत मेरी चमड़ी की पोशाक को चीरकर मुझे काट चुके हैं। डोगा की कनपटियाँ सनसना उठी थी। इस रोग का इलाज एंटी रेबीज डोज से तभी तक संभव है जब तक कि इसके विषाणु मेरे रक्त में फैल नहीं जाते। अगर निश्चित समय तक मुझे एंटी रेबीज डोज न मिली तो मुझे दुनिया की कोई ताकत नहीं बचा पाएगी। ए ए, ऑटो। डोगा तुम रोकता है बाप, रोकता है। डोगा, पुलिस का डर नहीं रहा क्या जो ऑटो में घूमोगे? डोगा पुलिस व कानून से नहीं डरता है। डोगा कानून की इज्जत करता है, क्योंकि कानून का पाठ पढ़ाने वाले ही यदि कानून की इज्जत नहीं करेगा तो फिर उसकी ज़िंदगी का कोई मकसद नहीं रह जाएगा। तुम अपना मीटर चालू करो, मुझे फ़ौरन पास के किसी हॉस्पिटल या नर्सिंग होम में ले चलो, जल्दी। मीटर तो अपन चालू करेगा बाप, लेकिन तुमको सवारी बनाकर अपन पुलिस के लफड़े में नहीं पड़ेगा बाप। अपन तो चला, तुमको जिधर जाने को माँगता ऑटो लेकर खुद वहाँ चले जाओ। अरे रुको। डोगा को खुद ही ऑटो चलाना पड़ा। एक एक मिनट कीमती है। अरे देख देख पांड्या, डोगा नाइट शिफ्ट में ऑटो रिक्शा चलाने लगा है। आज पता चल गया कि डोगा अपना और अपने परिवार का पेट पालने के लिए क्या काम करता है। डोगा चाहे तो अपराधियों का पैसा छीनकर करोड़पति बन जाए, पर वो महान है। रोटी ऑटो चलाकर ही खाएगा। पर लगता है बेचारे की आज कोई, बेचारे को आज कोई सवारी नहीं मिली। आसपास कोई नर्सिंग होम या डॉक्टर दिखाई नहीं पड़ रहा। ओ पांड्या, डोगा के ऑटो में धमाका हो गया। किसी अपराधी की हरकत होगी। उफ, कमीना चाल चल गया। मीटर चालू करने के बहाने टाइम बम ऑन कर गया। डोगा, डोगा तू ठीक तो है ना डोगा? तू ठीक रहना चाहिए, तू ठीक रहना चाहिए। घबरा मत पांड्या, घबरा मत। अरे यमदूत आएगा तो पांड्या अपनी जान निकाल कर दे देगा उसको डोगा के बदले। उठ डोगा उठ। पुलिस की जीप आ रही है पांड्या, अगर उसमें कोई बड़ा अफसर हुआ तो डोगा को पकड़ लेगा, क्योंकि डोगा के सिर पर करोड़ों का इनाम है। डोगा धमाके से बेसुध हो रहा है, इसे इधर छुपा, जल्दी कर।
नर्सिंग होम एंटीडोट। ये सब क्या है? वो साहब खड़े खड़े ऑटो में धमाका हुआ और ये हो गया साहब। पता नहीं इसका मालिक भी इसे छोड़कर कहाँ चला गया। ठीक है, मैं कंट्रोल रूम को खबर कर देता हूँ, तुम दोनों यहीं रहना। ठीक है साहब, जल्द ही। सारे इलाके की छानबीन करो, देखो आसपास कोई और बम ना हो, झाड़ियों में खास तौर से देखना। उधर तो डोगा है, डोगा फंस जाएगा। झाड़ियों में कुछ नहीं है साहब। वहाँ तो डोगा था, डोगा कहाँ गया? डोगा खतरा आने से पहले ही निकल गया, मगर डोगा पर आया खतरा भी टला नहीं था। बम का धमाका उसे कई घाव दे गया था। इसके अलावा जानलेवा रेबीज का खतरा भी अभी कहाँ टला था। नर्सिंग होम की ही तलाश में था मैं। उठो। डोगा तुम? हाँ, मैं, मुझे एंटी रेबीज डोट चाहिए। मिलेगी मिलेगी डोगा। डोगा सामने हो तो इनकार का प्रश्न ही नहीं उठता। ये इंजेक्शन लगाकर तुमने मुझ पर ही नहीं, मेरी मुंबई पर भी बहुत बड़ा उपकार किया डॉक्टर। मुझ पर भी और अपने परिवार पर भी, क्योंकि अगर ये तुम्हें बेहोशी का इंजेक्शन ना लगाता तो मैं इसके परिवार को हाथों हाथ खत्म कर देता। कालू 420 तू ये कालू क्या बक रहा है डॉक्टर? क्या तुमने मुझे, उफ, तुम देश के सबसे बड़े गद्दार हो। मेरे परिवार की जान खतरे में थी डोगा। या हत्यारा चाहता था कि मैं तुम्हें बेहोशी का इंजेक्शन लगाऊं। अब तो आराम से मौत की नींद सो जाएगा डोगा। <laughs> माया की हत्या का बदला आज पूरा होगा। माया की लाश पर खून के आँसू रोया था मैं डोगा। तूने किसी अपने की लाश नहीं देखी, इसलिए शायद तू ऐसी मौत के एहसास एहसास से नहीं गुजरा। कलेजा छलनी हो जाता है डोगे, कलेजा। उफ। चकरा कर गिर पड़ा डोगा, शायद एक लंबी बेहोशी के लिए जिसे मौत कहते हैं। <laughs> तेरी मौत के साथ ही तेरे और मेरे बीच चलने वाला चूहे बिल्ली का खेल भी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा। <laughs> डोगा बेहोश हो गया। रेबीज से खत्म हो जाएगा अब डोगा। डॉक्टर, तेरा नाम भी स्वर्ण अक्षरों में लिखा जाएगा। आखिर मैंने तुझे कुत्ते की मौत मारी दिया ना डोगे। <laughs> ठाक। तू सड़क पर मिलने वाली कुत्ते की लाश और मेरी वर्दी देखकर मेरी पहेली समझ तो गया था, पर तू मुझसे बचने के लिए कहीं जाकर छिपा नहीं, और वही गलती तुझे मौत के मुँह में ले गई। हा हा, खत्म हो गया डोगा। खनाक फटाक। झूठ बोलते तुझे शर्म नहीं आती कालू 420? देख डोगा तो जिंदा है। जिस वक्त डोगा तू तू बेहोश नहीं हुआ था? जिस वक्त मैं डॉक्टर के पास पहुंचा और उसको उठाया तो उसकी आंखों में आंसू देखकर मुझे किसी भारी गड़बड़ का एहसास हो गया, और उस वक्त वो भारी गड़बड़ तेरे अलावा दूसरी कोई हो ही नहीं सकती थी, क्योंकि तू नहीं चाहता था कि मुझे एंटीडोट मिले। मुझे लगा कि डॉक्टर का कोई अपना खतरे में, लेकिन फिर भी मेरे कहने पर जब डॉक्टर ने मुझे इंजेक्शन लगा दिया तो उस वक्त मेरे दिमाग में दो ही बातें थी। तड़ाक! पहली ये कि अपनी फैमिली को बचाने के लिए डॉक्टर मुझे बेहोश करने के दुख में रो रहा है। दूसरी ये कि डॉक्टर मुझे सही इंजेक्शन लगाकर अपने परिवार को खतरे में डाल देने के दुख से रो रहा है। और जब तू डॉक्टर के परिवार को चाकू से कवर किए मेरे सामने पहुंचा तो मुझे लगा कि पहली बात ही सच है, ऐसा इंजेक्शन तुरंत असर करता है।
लेकिन जब मैंने खुद को बेहोश होते नहीं देखा तो मैं फ़ौरन ही समझ गया कि पहली बात गलत है, दूसरी बात सही है, और तब डॉक्टर के परिवार की रक्षा के लिए मैंने बेहोश हो जाने का नाटक किया था। अच्छा ही सिर चढ़कर बोलती है कालू 420 देख मैं उस डॉक्टर का कुछ भी नहीं लगता था, पर फिर भी मेरी जान की खातिर वो अपने परिवार को भी खतरे में डाल गया। लेकिन तूने क्या किया? जिससे प्यार करता था, जिसकी खातिर तू सुधर गया था, उसके लिए तूने फिर से अपराधी का चोला धारण कर लिया। सच्ची श्रद्धांजलि तो उस चोले का त्याग ही थी कालू 420 क्योंकि तेरा वही चोला ही तो उसकी मौत का कारण बना था। तेरी माया का हत्यारा मैं नहीं, तेरे अपराधों का चोला था। तू ठीक कहता है टोगा, तूने मेरी आँखें खोल दी। मैं सचमुच पागल हो गया था। मुझे माफ़ कर दे डोगा, मुझे प्रायश्चित का एक मौ, एक मौका और दे। ले ले एक रुपए का सिक्का, उस टेलीफोन बूथ में जा, सौ नंबर लगा, पुलिस को बुला और मौत का मातम बना। डोगा सिक्का लेकर सार्वजनिक टेलीफोन बूथ की ओर बढ़ा। ठीक है काल पहेलिया, मैं तुझे प्रायश्चित का एक मौका और देता हूँ। लेकिन रिसीवर उठाने के लिए प्लंजर की तरफ़ हाथ बढ़ाता डोगा रुक गया। डोगा वापस लौटा और डोगा कालू 420 सौ नंबर तू डायल करेगा, पुलिस को तू बुलाएगा, एक रुपए का कॉइन खांचे में तू डालेगा। ठीक है डोगा, मैं ही सही, पर मैं सही नहीं हूँ डोगा, क्योंकि सिक्का खांचे में डालते ही टेलीफोन में मेरे द्वारा फिट किया गया बम फट जाएगा। इसका मतलब मेरा अनुमान बिल्कुल सही था। तूने कहा था कि ये एक रुपए का सिक्का उस टेलीफोन बूथ में जा, सौ सौ नंबर लगा, पुलिस को बुला और मौत का मातम बना, पर तूने मौत से पहले मेरी शब्द तो लगा ही नहीं था। कालू, कब से तेरी चार सौ बीसियाँ देख रहा हूँ। अब मैं तुझे बताऊँगा कि अगर तू कालू 420 है तो मैं डोगा हूँ, डोगा 440। कालू 420, डोगा 440, धड़ धड़ धड़। अब झटके लगने की बारी थी काल कालू कालू काल पहेलिया की। आ! डोगा ने उसे स्काई लैंडर पर उछाल फेंका था और स्काई लैंडर का हाइड्रोलिक प्रेशर बनाने का वह बटन दबाकर उसे खुलने पर मजबूर कर दिया था। तुझे वहाँ भेज दूँगा जहाँ से तू कम से कम भाग नहीं पाएगा। कालू 420 का दिमाग जल्दी ठिकाने आ गया। ओए डोगे, पीट पीट कर ये तूने मुझे कहाँ टांग दिया? मुझ पर बेहोशी छा रही है। मैं गिर गया तो मेरी हड्डी पसली सब बराबर हो जाएगी। सीढ़ी नीचे गिरा। अब तो तू नीचे गिरेगा कालू 420। कालू 420 का दिमाग तेजी से चल रहा था। सामने वाली बिल्डिंग मुझसे दस फुट दूर है। अगर मैं कोशिश करूँ तो छलांग लगाकर मैं इस बालकनी तक पहुँच सकता हूँ। कालू काल पहेलिया ने हिम्मत बटोरी क्योंकि नीचे गिरकर तो मौत निश्चित रूप से मिलती। जय गोगा देवता। दुस्साहस कर गया कालू 420। लेकिन कालू 420 की 420 ही यहाँ नहीं चली। उसका अनुमान दो फुट पिछड़ गया। ओह, बालकनी दो फुट दूर रह गई और अब सड़क पास आ रही है। डोगा, मुझे कैच कर लियो।
टेलीफोन बूथ की छत तोड़ता हुआ उसी में आकर गिरा काल पहेलिया का शरीर। भड़ाक! ये मेरी हड्डियाँ टूटने की आवाज़ है। डोगा बहुत खुश होगा। आज तू ये आवाज़ें सुनकर। कालू 420 अब तो नंबर डायल करने के लायक तो रहा नहीं, लेकिन तेरे एक रुपए के कॉइन को मैं बेकार नहीं जाने दूँगा। छन। क्लिंग। कालू की चार सौ बीसी पर डोगा की चार सौ चालीसी भारी पड़ी। बूम! डोगा द्वारा फेंका गया कॉइन सीधा खांचे में जा गिरा। भोर की चिड़िया, सॉरी, एक रात की इस जंग में तू मेरे लिए अबूझ पहेली बन गया था, पर अब तेरी मौत के हाथ ये पहेली मैंने सुलझा ली है। भोर की चिड़िया चहचहाने लगी थी, यानी डोगा का काम खत्म हो चुका था। अब उसे जिम में सूरज के रूप में उदय होना था, लेकिन इसका क्या करे कि काल पहले की ज़िंदगी का सूर्य अभी अस्त नहीं हुआ था। ये ज़िंदा तो बच गया है, पर इसे ठीक होने में कई महीने लगेंगे। कोई बात नहीं, पर इसका इलाज पुलिस कस्टडी में होगा। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं डोगा सीरीज के अगले कॉमिक विशेषांक। अपुन पागल है। तब तक के लिए धन्यवाद।